शादी के दिन बंद कमरे में इस दूलहन ने किया कुछ ऐसा की वीडियो हो गया वायरल सोशल मीडिया पर पिछले दिनों प्रिया प्रकाश काफी चर्चित रही है एक वीडियो क्लिप के जरीए फेस्बूक, टिटर, इंस्टाग्राम और वाटसेप पर वायल हो रही थी उस वीडियो में एक लड़की अपने नख़ट भैशने बल एक सप्रिश अनन से अपने बयत प्रेन को इशें करती नजर आ रही थी और वायरल वीडियो में जो नौटी लड़की दिख रही थी वेर मल्याली एक्टरस प्रिया प्रकाश वारियर है प्रिया प्रकाश की मल्याली फिल्म और वायरल हुआ था प्रिया प्रकाश ने इस फिल्स में डेब्यू किया है अब वहीं एक और सोशल मीडिया पर बहुत तेजी से वायरल होती दिख रही है प्रिया प्रकाश के बाद ये वीडियो हो रही है वायल सोशल पर आए दिन कोई न कोई वीडियो चर्चित में बनी रहती है हाल ही में प्रिया प्रकाश में पहले कुछ ऐसी वीडियो वायल हो रही है जिसमें दुलहने डांस करती दिखाई दे रही हैं जैसे कोई नई नावेली दुलहन अपनी शादी में खुबसूरत जोड़ा पहन कर इंटर करती नाचती गाती आ रही है और कई तो डांस फ्लोर पर पत्ती संगती रखती दिखाई दे रही है चूड़ा, बिंदिया, शर्म हाया के साथ सब को हैरानी में दाल रही है ये दुल दुलहनों का बेफिकर अंदाज शादी के दिन को यादगार बनाने के लिए आज के दौर की दुलहने कुछ हट कर करने की कोशिश कर रही है, कुछ फ़नी तो कुछ त्रुम अटिक जो हमेशा याद बन कर रहे, दुलहनों की ऐसी यादों को एल्बम में या मन में नहीं प दुलहनिया के अंदाज है, कुछ अलग वीडियो में इस देसी दुलहनों का डांज का अंदाज है सबसे अलग, शादी वाले दिन दुलहन जिस तरह से तयार होती है, उसकी जलक भी इस वीडियो में दिखाई गई है, आम और पर शादी के दिन जब दुलहन तयार हो रही ह तो वे शान्त धेर अपकूर्वक और नर्वस लगती है लेकिन यहां दूलहन इस दोरान बिलकुल आलग है इस दूलहन की वीडियो को एक दिन में ही 6 लाग से ज्यादा लोग देख चुके हैं इस वीडियो में एक दूलहन चुड़ा और जीन्स पहने हाथ में लगी मेहंदी के साथ पंजाबी गानों पर डांस करती पड़ रही है पंजाबी गानों के साथ ही यह लड़की बीच बीच में बेली डांस भी कर रही है दिल्ली बेस्ट वेडिंग फोटोग्राफर प्रियंका कमबो चोपडा ने अपने डिलाइन एगवा स्टूडियो नाम के इस वीडियो के साथ कैप्शन में लिखा गया है कि इस कूल ब्राइट को टैग करें इस वीडियो में दिखाई दे रही दूलहन का नाम रशिका यादव है जिसने अपने शांदार डांसिंग मूव से इंटरनेट पर संसनी मचा दी है बता दें कि रशिका ने इस वीडियो को अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर फिर से पोस्ट किया है और औलक द्वारा पोस्ट किया जाने के बाद से इस वीडियो को 6 लाग से भी ज्यादा लोग देख चुके हैं